नमस्कार इस वक्त आप देख रहे हैं न्यूज लैफ राजस्थान और मैं हूँ आपके साथ हिंगिस चौधरी दिल्ली में दुशकर्म प्रिड़ता की पहचान उजागर कराने का आरोप जैपुर में राहुल गांदी के खिलाफ FIR दर्ज करवाने पहुचे भाजपा नेता रिपोर दर्ज नहीं करने पर थाने में प्रदशन कर घरने पर बैठे दिल्ली की गेट इलाके में पिछले दिनों दुशकर्म का शिकार हुई 9 वर्षी बच्ची की पहचान उजागर करने के मामले में राजस्थान में राजदेती गर्मा गई है भाजपा के प्रदेश प्रदादिकारी वेरात कारे करताओं ने जैपूर के अशोक नगर थाने में कॉंग्रेस नेता राहुल गांदी की खिलाफ F.I.R. दर्ज करवाने पहुचे लेकिन पुलिस ने अन्य जगय की घटना होना बता कर रिपोर्ट दर्ज करने से इनकार कर दिया इसके बाद भाच्पा के प्रदेश मंत्री जितेंद्र गोटफाल की अनुवाई में भाच्पा कारे करताओं ने राहुल गांदी वे प्रशाशन के खिलाफ विरोत प्रदर्शन किया थाने के मुख्य गेट के पास ही धरने पर बैठ गए बाद में उच्च अधिकारियों ने मौके पर पहुच कर समझाईश की पुलिस ने रिपोर्ट को लेकर अपने पास रख लिया इसके बाद दोपहर करीब एक बजे भाच्पा कारे करताओं को FIR दर्ज करवाई भी नहीं वापिस लोटना पड़ा राहुल गांदी के खिलाब FIR दर्ज नहीं करने पर अशोक नगर थाने में धरने पर बैठे प्रदेश मुख्य मंतर जितेंदर गोटफाल वे भाच्पा कारे करता राजनिते के चकर में पीडिता की पहचान को छपाना भूल गए राहुल गांदी भाच्पा प्रदेश मंतरी प्रदेश मंतरी जितेंदर गोटफाल ने बताया कि कैंट इलाके में राहुल गांदी ने दुशकर्म पीडिता बच्ची की मा से मुलाकात की थी इन फोटोस को अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया इससे बवाल मच गया भाच्पा का आरोप है कि राजनितिक महत्वकान शाओं के चक्कर में राहुल गांदी ने सोशल मीडिया फोटो पोस्ट कर दुशकर्म पीडिता बच्ची और उनके परिवार की पहचान उजागर कर दी जो की 228A IPCC पोस्टो एक्ट वे जुवेनाईल जस्टिस एक्ट के तहत अपराद है गोटवाल का कहना है कि कॉंग्रेस पीडित दलितों के साथ हमदर्दी का नाटा करने के बजाए उनकी पहचान सारवजनिक करने का मजाग बन करें यह दलितों के साथ अन्याय है उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर कारवाई की जानी चाहिए